नमस्कार साथियों, Saraswati Career Point में आपका स्वागत है। चलिए आज हम Uttarakhand Onliner की सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं एक अच्छे से मोटिवेशनल। आज का सुविचार है, सफल जीवन के लिए चार सूत्र। मेहनत करे तो धन बने, सब्र करे तो काम, मीठा बोले तो पहचान बने और इज्जत करे तो नाम। तो साथियों, आदमी के अंदर एक संयम, प्रेम और सद्भावना होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का उत्तराखंड लाइन। उत्तरकाशी को कब तीव्र भूकंप का सामना करना पड़ा था? तो ये था 20 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे। पंवार वंश के किस शासक की तुलना मोहम्मद बिन तुगलक से की जाती है? श्याम शाह से। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के उत्तराखंडी सदस्य भवानी सिंह रावत जी थे। स्वतंत्रता के समय कुमाऊं का कमिश्नर ये डब्ल्यू डब्ल्यू फिनले था। देश का दसवां पंजीकृत समाचार पत्र था अल्मोड़ा अखबार, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर था दस। ये अठारह सौ इकहत्तर में शुरू किया था। बुद्धि बल्लभ पंत इसके पहले संपादक थे। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना में उत्तराखंड जो शामिल हुआ था, उत्तराखंड का जागेश्वर धाम अल्मोड़ा का शामिल हुआ है, बैजनाथ धाम ये बागेश्वर में ये भी शामिल किया है, सूर्य मंदिर कटारमल का है अल्मोड़ा में ही, और बाराही धाम देवीधुरा का चंपावत, यानी चार जगह को स्वदेश दर्शन योजना में शामिल किया गया। और ये स्वदेश दर्शन योजना है केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय का। पर्यावरण की दृष्टि, पर्यावरण दृष्टि से टिहरी परियोजना के खिलाफ बांध विरोधी समिति का गठन कब किया गया था? तो ये उन्नीस सौ अठहत्तर में किया था, विद्यासागर नौटियाल की अध्यक्षता में। ये टिहरी बांध उत्तराखंड का सबसे बड़ा, उत्तराखंड के भारत का सबसे बड़ा बांध है। इसकी ऊंचाई है दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर। उत्तराखंड प्रश्नोत्तरी अगला है आपका। उत्तराखंड में कुल निर्वाचित विधानसभा सीट सत्रह हैं और गढ़वाल मंडल में सीटों की संख्या इकचालीस है। उत्तराखंड की कुल निर्वाचित सीटों में कुमाऊं मंडल की सीटों की संख्या उनतीस है, गढ़वाल में इकतालीस, कुमाऊं में उनतीस। उत्तराखंड विधानसभा में कुल निर्वाचित आरक्षण सीटों की संख्या तेरह धन दो यानी पंद्रह है। इसमें गढ़वाल मंडल में नौ आरक्षित सीटें और जिसमें से आठ एससी और एक एसटी का है। उत्तराखंड विधानसभा में कुल निर्वाचित सीटों में जो कुल निर्वाचित सीट है उसमें कुमाऊं मंडल में आरक्षित सीटों की संख्या है आपके पंद्रह।
माफ़ कीजिएगा, पंद्रह में से पाँच एससी के लिए और एक एसटी के लिए। कहने का मतलब कुल उत्तराखंड में पंद्रह आरक्षित सीटें हैं, उनमें से नौ गढ़वाल मंडल के लिए और छः कुमाऊं मंडल के लिए। उत्तराखंड विधानसभा में कुल अनारक्षित सीटें हैं पचपन, जो आरक्षित नहीं है वो सीटें पचपन है। उत्तराखंड विधानसभा में कुल आरक्षित सीटों की संख्या सोलह है, जिनमें से तेरह एससी के लिए, दो एसटी के लिए और एक आंग्ल भारतीय संविधान समुदाय के लिए जो राज्यपाल द्वारा मनोनीत होता है। रुद्रप्रयाग और चंपावत दो ज़िले मतलब दो ऐसे मात्र ज़िले हैं जहाँ कोई विधानसभा सीट आरक्षित नहीं है। कहने का मतलब कि चंपावत और रुद्रप्रयाग में विधानसभा में कोई भी सीट आरक्षित नहीं है। गोरखा शासन 1790 से 1815 ईस्वी के दौरान जनता पर लिए जाने वाले जो कर थे, प्रमुख कर थे, उनके बारे में जान करते हैं। पुंगाड़ी कर, ये पुंगाड़ी कर है भूमि पर लिया जाने वाला कर। यह गोरखा शासन में कृषि कार्य या भूमि के लिए लिया जाता था। टीका भेंट कर, शुभ अवसरों पर जनता के से लिया जाने वाला कर टीका भेंट नाम से जाना जाता है, क्योंकि उत्तराखंड में त्योहार आदि उत्सव में रिश्तेदार आदि शामिल होते थे और प्रत्येक उत्सव में पूजा पाठ में टीका लगाया जाता था, तो इसीलिए उस टीका लगाने के लिए टीका भेंट कर ले लिया। तिमिर तिमारी कर, फौजदार तथा सूबेदारों द्वारा देय कर। पगड़ी कर, जायदाद हस्तांतरण के दौरान किसी को देने के समय पगड़ी कर। मरो कर, पुत्रहीन व्यक्तियों के लिए लिया जाने, जिनके बच्चे नहीं होते पुत्रहीन तो उनसे मरो कर लेता है, क्योंकि उनको उनकी मृत्यु के बाद उनका अंतिम संस्कार कराया जाता था। बहता कर, छिपाई गई संपत्ति पर यह कर लिया जाता था, उस पर छिपाई गई संपत्ति के बारे में प्रशासकों को पता चल जाता था। घी कर, दुधारू पशुओं के मालिकों से लिया जाने वाला कर। राज्य का सर्वोच्च अधिकारी गढ़ नरेश था उस समय गढ़वाल मंडल में, टिहरी राज प्रशासन के शब्दावली में। राज्य का सर्वोच्च मंत्री मुख्तार, गढ़वाल मंडल में जो टिहरी गढ़वाल प्रशासन में जो सर्वोच्च मंत्री था उसे मुख्तार कहा जाता है। राज्य का गढ़वाल, टिहरी गढ़वाल राज्य का सर्वोच्च सैनिक शासक फौजदार। किसी परिवार का प्रतिनिधित्व करने वाला मंत्रिमंडल का एक सदस्य नेगी सदस्य था। राज्य का सुरक्षा अधिकारी गोलदार कहते थे टिहरी गढ़वाल राजशाही में। टिहरी राजशाही के राजा के साथ चांदी दंड लेकर चलने वाला चौबदार, ये राजा के साथ चलते समय एक चांदी का डंडा लेके चलता था। राजशाही का ये एक उसूल था। परगने में राजस्व वसूली करने वाला अधिकारी, इसे थोकदार, कमीण या सायाणा कहा जाता था।
राजशाही में संदेश वाहक कहलाते हैं चणु, जो भी ये भी परगना होता था, यहाँ पर कोई जो भी राजशाही राजा के अंदर काम करते, इनका जो संदेश वाहक था, एक जगह से सूचना पहुंचाता था, उसे चणु कहा जाता था। राज्य द्वारा किसी को दान में दी गई भूमि थात कहलाता था। इस भूमि का मालिक थातवान कहलाता था। सिरती कर भूमि कर था, ये राज्य की आय का मुख्य स्रोत था। घी कर, ये चराई कर, घी कर और चराई कर, ये दोनों गाय चराने के लिए और घी कर मतलब दुधारू पशुओं के लिए लेते थे। ममला और रकम कर, ये भी भूमि कर था जो नगद रूप में लिया जाता तथा एक सात बट्टे आठ यानी सात और आठ प्रतिशत के आसपास। पंचकोशी पर्व चैत्र मास में उत्तरकाशी में की जाती है, इसे वारुणी यात्रा भी कहते हैं। राज्य में बागबानी फसलों की कृषि शुरू करने का श्रेय फ्रेडरिक विल्सन को जाता है। उत्तरांचल परिषद का सृजन सात जून उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। बामन गुफा देवप्रयाग में है। द्वाराहाट शैलचित्रों का सर्वप्रथम वर्णन 1877 में रेवेट कार्नक द्वारा की गई थी। नौला जैनल गांव में के समाधानों की खोज डॉक्टर यशोधर मठपाल जी द्वारा की गई थी। कुमाऊं वाटर रूल्स पारित हुआ ये 1970 में और 1930 में इसको संशोधन किया था। रानी बाग बसाने का श्रेय कत्यूरी रानी मोला देवी जिया रानी को जाता है और कहीं कहीं पर हाँ जिया रानी को जाता है, ये ठीक है। रानी खेत के लिए आपका रानी पद्मिनी को जाता है, ये भी उत्तराखंड की एक रानी का नाम था, रानी पद्मिनी। ज्योलीकोट में कुमाऊं सरकारी गार्डन की स्थापना 1909 में किया था। ये ज्योलीकोट नैनीताल में है। कुमाऊं सरकारी गार्डन 1909 में ज्योलीकोट, इंपॉर्टेंट लाइन है, नैनीताल में पड़ता है ये जगह। चौबटिया सरकारी उद्यान की स्थापना 1860 में हुआ था। गेरुए रंग की सभ्यता का नगर हरिद्वार को कहा जाता है। भाटा साटा मनोरंजक गीत है और ये शादी विवाह में। लामण गीत प्रणय गीत है, इसे प्रेम गीत कहते हैं। रोम्बा भाषा ये जाड़ भोटिया जनजाति लोग करते हैं और ये जाड़ आपको उत्तरकाशी क्षेत्र में पाए जाते हैं। तुबेरा, बाजू, तिमली गीत ये सब भोटिया जनजातियों के गीत हैं। राज्य को सौर ऊर्जा हेतु पुरस्कार नवंबर 2007 में छः सात में मिला था। राज्य को सौर ऊर्जा हेतु जो पुरस्कार 2007 में मिला था, 2006 में टूरिज्म डेस्टिनेशन के लिए मिला था, द्वितीय एक्सपो के लिए। ये था आपका दिल्ली में हुआ था, द्वितीय फ्लोरो एक्सपो के लिए 2006 में, ठीक है। अगला है आपका उत्तराखंड संस्कृति पत्रिका का प्रकाशन पौड़ी से होता था। चाला रस्म ये थारू जनजाति लोगों में होता है शादी विवाह के टाइम पर।
और हारदूज का मेला, ये भटवाड़ी उत्तरकाशी में नाग देवता का मेला भी यहीं लगता है उत्तरकाशी में। राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड का गठन उन्नीस सौ चौरासी में देहरादून में किया गया था। देघाट में खादी के प्रचार हेतु उद्योग मंदिर की स्थापना ज्योतिराम कांडपाल ने किया था और ये महात्मा गांधी ने इनको सुझाव दिया था इसके लिए। राज्य के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे जगमोहन सिंह रे नेगी। भारत के प्रथम सत्याग्रही थे जो व्यक्तिगत सत्याग्रही विनोबा भावे थे और हमारे राज्य उत्तराखंड से जगमोहन सिंह नेगी। मीरा बहन का वास्तविक नाम मेडलिन स्लेट था ये, मेडलिन स्लेट। ये ऋषिकेश में इन्होंने पशुलोक की स्थापना की थी ऋषिकेश हरिद्वार देहरादून में। उत्तराखंड की अगस्त क्रांति 2 अगस्त उन्नीस सौ चौरानबे में राज्य निर्माण हेतु जो आंदोलन से संबंधित है। बाटा घाटा कांड ये मसूरी में हुआ था 15 सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को। समय विनोद पत्रिका का संपादक थे जयदत्त जोशी। श्री मांडू सिद्ध मंदिर ये देहरादून में, कालू सिद्ध मांडू सिद्ध ये सब देहरादून में। किसने कहा था हमने छली बुढ़िया बसंती की होम रूल लीग नहीं खोली है वरन तिलक वाली होम रूल खोली। ये बद्रीदत्त पांडे ने बोला था होम रूल लीग के समय और ये छली बुढ़िया बसंती नाम दिया था उन एनी बेसेंट को। चार सिद्धपीठ हैं देहरादून में। किसने लिखा था गोरखा गोरखे इतने शासकीय भार जनता के सिर पर थोपते थे कि किसी के सर पर बाल भी नहीं उग पाते थे। ये गुमानी पंत जो कवि थे, गुमानी कवि लोकरत्न पंत जी, इन्होंने कहा था। यमुना नदी पर हिबेट ब्रिज किस राजा द्वारा बनाया गया था? ये कीर्ति शाह द्वारा ना, हिबेट ब्रिज। भगवान विष्णु जी के बामन अवतार की प्रतिमा स्थापित है काशीपुर में, उधम सिंह नगर। भगवान विष्णु जी की शेष शयन मूर्ति है ये बैजनाथ बागेश्वर में व द्वाराहाट अल्मोड़ा के मंदिर में। विष्णु भगवान जी की अभंग मुद्रा में मूर्ति स्थापित है ये आदि बद्री में। यह प्रतिमा आठ फीट ऊंची है। ब्रह्मा जी की मूर्ति प्राप्त हुई है रत्नदेव मंदिर द्वाराहाट से, जो बैजनाथ संग्रहालय में रखा है इसे। नृत्य मुद्रा में शिव भगवान की मूर्ति है गोपेश्वर मंदिर चमोली में। इसे नटराज मंदिर जागेश्वर अल्मोड़ा में भी है। मतलब इसी तरह नटराज मूर्ति जो नृत्य मुद्रा में ये जागेश्वर अल्मोड़ा में भी है। तो दो जगह पे अल्मोड़ा और चमोली में नृत्य मुद्रा में शिव की मूर्ति है। तो साथियों, उत्तराखंड का ऑनलाइन यहीं पे समाप्त करते हैं। अगली सीरीज में फिर हाजिर होंगे। धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें।